दोस्तों, सरकारी नौकरी की तैयारी के लिए आप हमसे Unacademy पर जुड़ जाए, क्योंकि यहाँ पर रेलवे की परीक्षा के लिए क्रैश कोर्स चलाया जा रहा है। उसके लिए सबसे पहले आपको Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा और उसके बाद इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक्स पर क्लिक करते ही आप हमसे जुड़ जाएंगे।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। दोस्तों एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आप सभी का गवर्नमेंट जॉब सॉल्यूशन चैनल पर। दोस्तों जैसा कि आप सभी को तो पता चल ही चुका होगा, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने टोटल चौपन हज़ार नौ सौ तिरपन पदों के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकाल दिया है दोस्तों। और ये जो भर्ती निकली है बहुत बड़े बदलाव के साथ आई है और इस भर्ती में कौन कौन अप्लाई कर सकता है, इसके लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट मांगी गई है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। दोस्तों अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा और अभी तक आप चैनल के साथ नहीं जुड़ो तो नीचे आपको सब्सक्राइब का लाल बटन मिलेगा, उसे क्लिक कर दीजिए। बगल के बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली सभी सरकारी नौकरी की अपडेट और S S C G D की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं हमारी अच्छी कमाल की एजुकेशन जॉब संबंधित वीडियो। उसके पहले आपको एक सवाल का जवाब दे जाना है, कोणार्क का सूर्य मंदिर किस प्रदेश में स्थित है? आपकी स्क्रीन पर जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है उसमें से एक ऑप्शन आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके टाइप करके भेज देना है और बन जाना है स्मार्ट व्यक्ति। और साथ ही साथ आप हमारे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जिसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो दोस्तों स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकाल दिया और इसमें B S F, C R P F, C I S F, S S B, I T B P, A R, N I A, S S F के पद है। और दोस्तों जिसमें मेल के टोटल सैंतालीस हज़ार तीन सौ सात पद है और फीमेल के सात हज़ार छः सौ छियालीस पद है। ऐसे टोटल चौपन हज़ार नौ सौ तिरपन पदों पर यह भर्ती निकली है। और दोस्तों आपका जो सवाल है, पहले परीक्षा होगी या दौड़, यानी पहले एग्जाम होगी या फिजिकल टेस्ट होगी, तो दोस्तों इसका जवाब है पहले परीक्षा होगी और वो होगी सी बी टी टेस्ट यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। या दोस्तों आपका जो दूसरा सवाल है, परीक्षा ऑफलाइन होगी या ऑनलाइन, तो ये परीक्षा ऑनलाइन होगी, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगी। दोस्तों आपका नेक्स्ट सवाल है, परीक्षा किस भाषा में होगी? तो दोस्तों आप परीक्षा दो भाषा में देख सक, दे सकते हो अपने हिसाब से। अगर आपको इंग्लिश में देना है तो इंग्लिश में दे सकते हो, या अगर आपने हिंदी में देना है तो हिंदी में दे सकते हो। दोस्तों जो आपका नेक्स्ट सवाल है, आयु सीमा क्या है? तो मिनिमम अट्ठारह साल और मैक्सिमम तेईस साल अगर आपकी आयु है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हो एक आठ दो हज़ार अठारह को। जी हाँ दोस्तों, और साथ ही साथ आपको आयु में छूट भी मिल जाएगी। एस सी एस टी को पाँच वर्ष का एज रिलैक्सेशन है, ओ बी सी के लिए तीन वर्ष का एज रिलैक्सेशन है और एक सर्विसमैन के लिए तीन वर्ष का एज रिलैक्सेशन है। दोस्तों अब बात करते हैं पात्रता क्या होनी चाहिए, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। तो दोस्तों एक अगस्त दो हज़ार अठारह को आपकी मैट्रिक कंप्लीट होनी चाहिए। या दोस्तों टेंथ पास आप एक आठ दो हज़ार अठारह को होने चाहिए। और अब बात करते हैं आवेदन कैसे करना है। तो दोस्तों आपको एस एस सी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, W W W dot S S C online dot N I C dot in. इसके माध्यम से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो ऑनलाइन मोड से। और इसमें जो फीस रखी गई है सौ रुपीज़। और ये फीस का भुगतान आप SBI चालान, नेट बैंकिंग या क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड के माध्यम से कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट की बात करें, जो भी कैंडिडेट कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम देंगे और उसमें जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए जाएंगे उसकी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगी। और इसमें जो मेल कैंडिडेट है उन्हें चौबीस मिनट में पाँच किलोमीटर दौड़ना है और जो फीमेल कैंडिडेट है उन्हें साढ़े आठ मिनट में सोलह सोलह सौ मीटर दौड़ना है। दोस्तों अब बात करते हैं लद्दाख रीजन के जो कैंडिडेट है मेल कैंडिडेट, उनको साढ़े छः मिनट में एक मील दौड़ना है और जो फीमेल कैंडिडेट है चार मिनट में आठ सौ मीटर दौड़ना है। दोस्तों अब बात करते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट की, तो यहाँ पर हाइट होनी चाहिए general S C O B C candidate जो है उनके लिए मेल के जो मेल कैंडिडेट जो है एक सौ सत्तर सेंटीमीटर और जो फीमेल कैंडिडेट है उनके लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। और इसमें जो चेस्ट होनी चाहिए अस्सी टू पचासी सेंटीमीटर। तो चलिए दोस्तों जो लास्ट डेट है इसमें आवेदन करने की बीस आठ दो हज़ार अठारह, जी हाँ दोस्तों बीस अगस्त दो हज़ार अठारह ये इस भर्ती में अप्लाई करने की लास्ट डेट है। तो आप ज़रूर अप्लाई करें और ज़रूर एग्ज़ाम में शामिल हो और आपका सिलेक्शन हो जाए। तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे। आपके कोई भी सवाल है वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछे और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी तक ये जानकारी पहुँच सके।